हेलो बाइज आज मेरे पास पैसेन प्रो आई है इसमें काफी प्रॉब्लम लग रहा है क्योंकि कस्ट्रूमर मुझे बूला है कि इसके टाइमिंग चेंड दो तीन बार हमने चेंज कर दिया है लेकिन अभी तक इसकी आवाज बन नहीं हुए तो मैं आपको आवाज इसकी सु इसमें क्या प्रॉब्लम है तो सो गाई जैसे यह देख सकते हैं यह हमारा पूरा कवर निकल चुका है और यहां पर पूरा आवल लगे हुए है और यहां पर आप देख सकते हैं यह पूरा जो टकला गेर रहता है वो पूरा तूटके यहां पर अटका हुआ है तो मैं अभी निकालता हूँ इसे और आपको तकला गेर भी दिखाता हूँ हंदर है या नहीं है यह सारे गेर तूट चुके हैं इसके होजे से क्या है यह स्प्रिंग टेस्नर जो खराब हुआ था तो हमने इसे डाल चेंज किया है जो यह वाला है इसका इसका पार्ट सामने भी चेंज किया था तो भी आवाज नहीं बंद हुआ और यह भी देख सकते हैं यह भी बैन्ड हो चुका है यहां से देखेंगे इस अप्रॉस हो गया उपर की तरफ और अभी मैं टकलागेर का जो नट है इसे खोलता हूँ और आपको दिखाता हूँ कि यहां पर कुछ बच्चा है या नहीं यहां पर भी देख सकते हैं कि यह टकला गयर जो है यह गयर का नठी गसराता इसके अंदर टकलागेर है appeal नहीं तो इसके और शीजर से खन खन कन करके जादा जादा आ रही थी तो ऐसी कोई भी गाड़ी के बारे में या कोई भी वीडियो के बारे में आप हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं तो नेक्ट वीडियो में मिलते हैं thank you so much और भी बहुत सारे अपडेट आपको मिल सकती है आप हमारे चैनल पे बने रहे हैं और जो भी हमारी वीडियो है उसे लाइक करें सेर करें और कमेंट करें यह देख सकते हैं यह जो टेशनर है इसका यह वाला काम काम कर रहा है यहां से जो दपता है यह जब यहां चैन उपर नीचे होती है तो यह गेर वीडियो के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और मेरे वीडियो को लाइक करें यह गाड़ी है पैसन प्रोब तो गाइस जैसे आप देख सकते हैं इसका जो यह गेर खराब था इस गेर को यहां पर गेर है नहीं तो यह वाला पार्ट समने अभी यह वाला देखिए नया लेके आया है इसके सब गेर है और दूसरा जो यह टकला गेर जिससे कहते हैं यह इस बाइक के अंदर नहीं ठा तो अभी इसने इस्टॉल करेंगे और आपको इसके आवज सुनाएंगे पहले और अभी का क्या फरक है इसके अंदर तो वीडिव में बने रहें में इसे इस्टॉल करते हैं तो इस्सों आई तो यह रबबर दिखने हैं यहां से हमने इसे ही प्रेस किसको उठाके और इसे अंदर की तरफ प्रेस कर दिया है यह हमारा टकलागेर अंदर से लगया अब यहां जाने के बाद यहां सेंटर आएगा यहां टाइमिंग चेंड जब जैसे उपर निचे करेंगे यहां पर मेच करने के बाद गार की बोल्ट रहता है इसे नहीं पर कर देंगे विर कुछ तरीके से यह लग जाता है जसके तीप आसे हम इसे आइटीध कर देंगे यह हमारा यह इस्टॉलिंगन अब बत्छािंगा यह गेर इस चाहिकेश करें चाहणते प्रेस करें के बात में इसे हम यहां पर इसे इसे इस्टॉल कर दें अ पि 같이 क्या देफू सेंगे इसका तुछ पूंप पूंप भी करेंगे उसके बाद आपको दिखाते हैं कि यह ऐसे एक दम प्राइट हो जाएगा उसके बाद में यह जो प्रॉब्लम आ रहा था वो इसका सॉल हो जाएगा इसका जो टक लगे रहे हो तूटके यहां पर फ्रेस के जो कच्रा पुरा यहां पर जम गया था इसके कारण क्या हो रहा था कि यह पंप एग्नम फ्री नहीं आ रहा था जा रहा था इसके जैसे इसमें इसके टमप्रेशर वो नहीं दे पा रहे चान टाइमिंग चैन को तो तो सुवाइज यह पैसन प्रो अपना जिसका टाइमिंग गेर हमने जाला और अब हम आपको चालू करके दिखाएंगे इसमें जो आवाज था देख सके अभी आवाज बहुत ही कम हो गया है मतलब कम हो गया है वह आवाज जो आ रहा था कि एक आपकि हमने पुरा टाइमिंग-चैन नहीं चेंज किया है पहले कचच कच-कच आ रहाता है अभी तो बहुत प्रेस सैटीक है अभी कोई आवाज नहीं इगा डिक इसन चाल झाल झाल